मोवी के ओपनिंग सीन में हम एक आदमी को देखते हैं जिसका नेम है रेंचा ये अपनी कार को एक मैंचिन के सामने पार्क करता है रेंचा यहाँ पर एक आदमी का मर्डर करने आया था वो आदमी एक मिलियन डॉलर ट्वाई कंपनी का प्रेजिडेंट है हम उसी आदमी को देखते हैं जो स्टोर रूम में बैठा शेल्फ पर पड़े अपने ट्वाईस को देख रहा है वो वहाँ पर एक रेंट फेरी को देखता है इसके बाद वो स्टडी रूम में विंडो पर खड़ा हो जाता है यहाँ पर रंचा भी उसको देख रहा था वो अपने गन को लोट करता है वो अपने फेस पर मास्क पहनता है और इसके बाद वो उपने टार्गेट की तरफ जाता है वो फेस मास्क इसले पहनता है ताकि कैमरे में कोई भी उसका फेस ना देख सके security guard को trick करने के लिए ये entrance पर एक phone रख देता है जिस पर के countdown था security guard उस phone को देखकर बहुत ज़्यादा परिशान हो जाता है वो इस phone को तूट फैकना चाहता था मगर तभी run choice बात का फाइदा उठाता है वो guard को मार देता है इसकी gun में silencer था जिसकी वज़ा से इसके target को इसकी अवास नहीं आती और वो alert भी नहीं होता इसके बाद ये guard से कीस चुडा कर सीधा security room में जाता है वहाँ पर जाकर ये CCTV camera's को disable कर देता है CCTV camera बंद होने के बाद ये अपना mask उतारता है इसके बाद ये study room की तरफ जाता है वहाँ पर इसको एक कोर security guard मिलता है मागर ये उस security guard को भी बहुत ही असानी से मार देता है इसके बाद ये उसी room में जाता है जहाँ पर कीस का target है ये उसके चस्ट में बहुत साथ बुलिट चलाता है और इसको मार देता है अब जब इसका target मर चुका था तो रेंच्या वहाँ से एक crane ferry उठाता है और साथ ही में ये table पर एक picture देखता है ये picture actually में मरने वाले की mother की थी इस picture के उपर एक note भी लिका हुआ था मगर ये इस पर कोई खास ध्यान नहीं देता next scene में हम देखती है कि ये airplane में बैठा enjoy कर रहा है और ये अपने client को कहता है कि मैंने murder कर दिया है successfully done साथ वाली passenger इससे glue मांगती है मगर साथ ही वो इसके back में green color की ferry देखती है और वो काफी जदा हैरान हो जाती है वो सोचती है कि इतना बड़ा grown आत्मी अपने साथ खिलोने रखकर जा रहा है अब रंचा जब एरपोर्ट पर पहुँचता है तो इसने जिसका murder किया था उसकी news हर जगा पर भैल गई थी ये एक लड़की को notice करता है जिसके पास एक doll है जैसी के twice company के president के room में पड़ी थी ये इसके बारे में सोचता नहीं है मगर इसको काफी अजीब लग रहा था इसके बाद ही एक और toy को देखता है और तब ही ये toy भी इसने मरने वाले के room में table पर देखा था इसके बाद ये घर पहुँचता है और table पर वो ही green fairy रख देता है इसके बास और भी बहुँचता चीज़ें थी एक्चुली में ये जिसका भी murder करता था वहाँ से एक चीज़ उठा कर ले आता था ये काफी ज़दा ठक गया था और अब ये सोफे पर ही सोचाता है अपने email का reply करते करते के सोचाता है अब आथी रात को जब ये चाकता है तो एक doorbell बचती है अब जब ये front door कैमरा से चाकर देखता है तो ये दर्वाजा नहीं खोलता कहाँ पर कोई receptionist थी चुके एक box लेकर राई थी अब ये दर्वाजा तो नहीं खोलता मगर वो receptionist महां से चली जाती है अब ये उसी box को अपने खर में ले आता है ये उस box को किचन काउंटर पर रखता है box पर एक नौट था जिस पर सेंडर की information थी मगर ये सेंडर के बारे में कुछ भी जानता नहीं था मगर उसके उपर चो सिकनेचर था ये सिकनेचर बिलकुल वैसा था कि इस ने जिस आत्मे को मारा था जो उसकी मदर के पिक्चर पर सिकनेचर था बिलकुल वैसा था अब रणशा इस box को दूर फैटना चाहता था मगर ये काफी ज़दा curious था अब रणशा उस box को खोलने का decide करता है ये बहुत ही carefully उस rapper को open करता है ये actually में twice का box था जिसमें काफी ज़दा twice थे उस box के उपर surprise bonus लिखा हुआ था रणशा बॉक्स को बहुत ही careful यर अलाइस करता है कि कहीं इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ नहों कि डॉम बगएरा या फिर कोई trap भी हो सकता है बगर इसको ऐसी कोई भी चीज़ नहीं मिलती और आखर का ये box को खोली लेता है box के अंदर plastic के soldiers थे उनके पास guns भी थी, tank भी थे और helicopter भी थे ये box को चेक करता है मगर कोई मश्कूक चीज़ नहीं थी अब रात कोई ये box हो थी kitchen counter से नीचे किर जाता है नहीं पता कि वो कहा चले गए और साथ ही और भी बहुत साथा अचीब सी चीज़े होती है जैसे के window के cardals move करने लग चाते है light खुद ही switch on और off हो रही होती है और तब ही रंशा ये भी देखता है कि cable खुद ही कट हो गई है साथ ही में या तम एक soldier आकर इसके पाओ पर attack करता है और यहां पर रंशा को समझ जा क्या था कि इन सब के पीछे ये ही soldiers है जो के box में थे तब ही ये जब नीचे की तरफ छुपता है तो वो ही soldiers bullet से इस पर attack करना start कर देते हैं वो बहुत छोटे छोटे हैं मगर काम कर रहे हैं बड़े बड़े ये फोरन से पीछे हो जाता है मगर जब ये तुबारा उनके करीब आता है तो वो एक explosive से इस पर attack कर देते हैं explosive इसके band को भी चला देता है अब साथ ही उनसे बचकर ये चलती चलती washroom में आता है जहांपर ये देखता है कि इसका गुटना बहुती साथा injured हो गया है और इसकी skin में बहुत सारी bullets पे भस चुकी है अब उन soldiers के सामने ये नहीं आना चाता था इसलिए ये mirror का use करता है उनकी हरकतें देखने के लिए living room में वो ही soldiers light और bulbs को destroy कर रहे थे ताकि हर तरफ अंधेरा हो जाए अब जब soldiers इसके mirror को देखते हैं तो वो दुबारा से इसकी तरफ attack करते हैं रंशा जल्दी से अपने room में जाता है वो फोरण से चा कर अपनी gun में bullets फटा है और gun चला कर उन mini soldiers को दराना चाता था इसके बाद ये kitchen के cabinet में चा कर अपनी बड़ी rifle निकालता है जब soldiers बिल्कुल वामोच थे और कोई भी shoulder में बचा रहे थे तो ये couch को पलड़ता है और उस couch के नीचे soldiers के पहुँ सारी dead bodies देखता है और वो जो बच गए थे वो दूसरे soldiers के help कर रहे थे कई soldiers दूसरे soldier को चीब में चड़ने के लिए help कर रहे थे रंशार जो ये सब कोई देख रहा था उसको अपने आंखों पर भी believe नहीं हो रहा था तब ही ये soldiers पर अपने पाउं रखता है उन्हें मारने के लिए जबके soldiers इसके उपर fire कर देते हैं अब ये भी उन पर shoot करता है और इसकी एक ही bullet से काफी सारे soldiers मारे जाते हैं मगर attack यहाँ पर कतम नहीं होता तेन army twice helicopter टेबल के नीचे से मर्च होते हैं और इसकी तरफ बढ़ने लगते हैं ये twice helicopter के अंदर से cannon ball से इस पर attack करते हैं वो इस पर अपने छोटे छोटे missiles भैंक रहे थे अब रंचा जोके डर गया था ये फोरण से वाश्रूम में आता है मिरर की तरफ देखता है इसकी बाड़ी पर बहुत सारे cuts थे इसके face पर भी cuts थे ये अपने face पर alcohol लगाता है अपने वांच को dress करता है और तभी एक helicopter वाश्रूम के तरवाजे में होल करता हुआ अंदर आ जाता है helicopter enter होकर पार बार अटेक कर रहा था प्लचा तभी एक दॉबल से उस helicopter को पकड़ लेता है ये उसको वाश्रूम में डाल कर ट्वाइलर फ्लश कर देता है मगार soldiers अभी भी give up नहीं कर रहे थे इसके बाद ही एक हेर ट्रायर से उनको मारने के ट्राय करता है ये बलच हेर ट्रायर पानी में डाल देता है जिससे आखिर कारवो soldiers मर जाते हैं अब ये decide करता है कि सारी राध ही बाथ रूम में ही रहेगा और इसकी safety के लिए ये बहुत सदा जरूरी था क्योंकि ये काफी सदा जखमी हो गया था अब इसके कुछ तेर बाद ही एक soldier को देखता है जो रूम के outside से इसके पास एक note फैंकता है और इस note पर लिखा हुआ था surrender रंशा इन soldiers की smartness को देख कर हैलान हो गया था अब ये भी paper पर जवाब लिखता है और इने liquor भीजता है screw you अब जब ये छुप कर देखता है तो देखता है कि एक soldier का group अपने tank के साथ इस पर attack करने के लिए तयार है अब वो group तर वाजे में hole करते हुए इस पर attack करना start कर देते हैं हर तरफ से बंबारी चल रही थी और इसे अब अपने life पर जाने के लिए बाहर निकलना था अब ये window से बाहर आता है मगर भाग नहीं सकता क्योंके ये 14 floor पर है अब ये आईस्ता आईस्ता बालकरी के तरफ चलना start कर देता है पर तब ही एक gold helicopter रा कर इस पर attack कर देता है और तब ही रंचा इन पर shoot करता है और वो helicopter crash हो जाता है उन्हें crash करने के बाग ही आईस्ता आईस्ता बैलकरी में पहुँच जाता है जहां पर जाकर इसको सकून मिलता है और अब अंदर जो soldiers थे वो वापिस आने का इसका wait कर रहे थे वो window की तरफ अपने guns को point के हुए है जबके रंचा यहां पर एक plan सोचता है वो rubber duck से soldiers को distract करना चाता है अब soldiers उसको देख रहे होते हैं और तभी यह पीचे से आगर उन पर attack कर देता है अब ये group तो यहां से भाग रहा होता है पर तभी दूसरा group इनकी attention ले लेता है और साथ ही साथ इस पर fire भी कर रहे होते हैं अब रंचा यहां पर एक lighter और सप्रे का use करता है आग बनाने के लिए और वो इन सबी को सिंदा चला देता है इसके बाद वो कुस्से में एक शाकू से इनकी body के टुकड़े टुकड़े कर देता है इसके बाद ये उस group के पास जाता है जिन पर इसने fire को छोड़ा था और उन पर बड़ा सा box फैंकता है और उन्हें भी मार देता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि सारे के सारे सोलजर्स आखिर कार मर चुके हैं अब इस बाद का यकीन करने के लिए कि सारे के सारे सोलजर्स मर चुके हैं ये उनको count करता है और box पर भी उनका जो number था उनको भी count करता है अब ये नमबर मैच कर रहा था और खुश हो रहा था कि आखिर कार में ने सब को मार दिया है अब ये रिस्ट करना चाहता था मगर ये बोनस सरप्राइस को तो भूली गया था जो कि बॉक्स के बैक पर लिखा हुआ था अब रंचास्वेमिंग पूल में चाता है वहां पर चाकर ये रिलेक्स करना चाता था पर तभी कोई पाने में आकर उसके रिस्ट काट देता है ये फॉरण से पाने से बाहरा था है इसके कलाई से खून बह रहा था और इसके चान बचाने के लिए ये बहुत जादा जरूरी था कि इसकी चलतल चल पैंटिज की जाए वो एक सुई और थागा लेकर खुद ही अपने जखमों को सीने लगता है इसके बाद ही उस घर को छोड़ने का फैसला कर लेता है ताकि सोचर्स दुबारा से इस पर अटैक ना करें मगर इसको ये नहीं पता था कि मुसीबत तो इसका पीछा एलिवेटर तक करेगी हम देखते हैं कि यग तम लाइट चली जाती है और बटन पैनल्स टूट जाता है यानि कि रंशा अब एलिवेटर डोर को भी नहीं कोल सकता अब ये चलती से फ्लेश लाइट चलाता है और इतर उतर देखता है मगर आसपास कोई भी नहीं था अब ये तुबारा से फ्लेश लाइट से देखता है तो इसको एक कमांडो नजर आता है अब यही कमांडर ट्वाइफ फेलिंग पैनल से हेलिकॉप्टर से भाग रहा होता है रुंचा भी अब इसके पीछे जाना चाता था मागर यह नहीं जा सकता था मगर यह तो एलिवेटर में भस चुका था हम देखते हैं कि यह एक अलिवेटर से दूसरे अलिवेटर पर जंप करता है यह सेलिंग पैनल को रिमूव करता है और इसके बात यह दूसरे वाले अलिवेटर में चला जाता है इसको यह लग रहा था कि कमांडर अभ यहां पर नहीं आएगा यह बिल्कुल सेफ है मगर इसकी ये खुशे ज़्यादा देर की नहीं थी ये देखता है कि ये कमांडो यहाँ पर भी आ गया है इसका पीछा करते करते ये कमांडो ट्वाइच चाकू से बार बार इस पर अटेक कर रहा था मगर क्योंकि वो चोड़ा था तो रंचा को इतना ज़्यादा हाम नहीं हुआ अब रंचा किसे ना किसी तरह कमांडो को पकड़ कर एलिवेटर के तरवाजों के अंदर करता है दूर कमांडर के सर को ग्रश कर देता है और आखिर कार वो मर जाता है अब रन्चा खुश हो किया था कि आखिरकार इसने कमांडो को मार दिया है ये कमांडो की बाड़ी को पकड़ता है और इसे देख कर स्माइल कर रहा होता है पर तभी इसको पता चलता है कि इसकी बाड़ी में तो एक एक्स्प्लोसिव बॉम है और तब ही वो पॉम ब्लास्ट हो जाता है और रन्शा की देथ हो जाती है वहाँ पर हम टॉय बॉक्स में एक स्टिकर देखते हैं जिसमें लिगा हुआ था कि कमांडो न्यूक्लियर वेबन की तरह है और न्यूक्लियर वेबन एक बोनस सर्प्राइस के तौर पर है वहाँ पर हम उसी फेरी टॉय को भी देखते हैं जो खुद बाखुद मूव कर रही होती है और इन सोल्जर्स का कमांडो आप देखी चुके हैं और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है